हालो गैज मैं विकास आपका दोस्त स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल इंडियन क्रिप्टो आई सी में गैज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉंक के बारे में बॉंक टोकन आप लोगों ने जरूर होल्ड करके रखे हैं और जो लोग नए हैं यहां पे बाइंग टाइम बन रही है की नहीं उसको लेकर भी बात करेंगे साथ ही हम बात करेंगे कि इसको बहुत जल्द यानि कि दो हजार चौबिस खतम होते होते है तो चलिए हम पूरी डीटेल से आपको बताएंगे साथ ही हम बिटकॉाइन के बारे में बात करेंगे और एडिये एकसारपी के बारे में भी बात करेंगे तो चलिए फटा फट वीडियो को स्टार्ट करते हैं चैनल पर पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा नोटिफिकेसन आइकन दबा लिजिएगा क्योंकि मैं यहां क्रिप्टो के रिगाडिंग छोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट्स देता रहता हूं गैज सबसे पहले अगर जब बिटकोईन को लेकर बात कर ली जाए तो बिटकोईन गजब का खेल दिखा रहा है मात्र 700 डॉलर दूर रह गया जब मैं ये वीडियो सूट कर रहा हूं लगभग 99,300 डॉलर पे ट्रेड हो रहा था और यकीनन देखा जाए तो मात्र 700 डॉलर यहां से अगर जी ये मूव करता है एक परसेंट से भी कम अगर जे एक परसेंट यहां से बिटकोईन पंप कर जाता है तो एक लाख डॉलर को पहुँच जाएगी ये एक बहुत बड़ी जो है गैज उपलब्दी है बिटकोईन को लेकर क्योंकि बहुत सारे लोग अगर जो 2022 में देखा जाए तो जब बिटकोईन की प्राइस 15,000 डॉलर पे गई थी तो चेदरन भगज जैसे आदमी जो थे वो कह रहे थे कि क्रिप्टो खतम हो गया है क् 15,000 डॉलर पे आ गई ये तमाम सारी चीजे जो है देखने को मिली थी लेकिन ये तो बिटकोईन का सौभाव है गैज की दो तीन साल तक खूब जो है डाउन जाता है उसके बाद हालविंग के बाद से जो है इसमें एक रैली देखने को मिलती है यकीनन यहां पे देखा जा तो 99,300 डॉलर पे पहुँच चुका है लेकिन इथेरियम को देखा जाए तो इथेरियम जहीं का तहीं है गैज अगर बिटकोईन को हम बात करें तो बिटकोईन जब 72, 73,000 डॉलर की स्रेनी में आया था तो इथेरियम लगभग 4,000 डॉलर तक चला गया था लेकिन आज परिन वो मैरेज के चकर में फसे हुए हैं तो में भी यहां पे इथेरियम देर सवेर आपको बहुत बड़ा रैली देखाएगा इसमें आप जो है अभी बने रही है स्पोर्ट की ट्रेडिंग में आगे हम बात करेंगे एडियों के लिए करते एडिये आज की डेट में 11% और एक सारपी देखा जाए तो 23% यहां पे बहुत बड़ी उच्छाल जो है इन दोनों टोकन में भी देखने को मिल रहा है तो गैस यह हो गई मार्केट की बाद चलिए अब हम बढ़ते हैं बीना देर करते हुए बॉंग की तरह बॉंग के बारे में बात कर लिजाए तो रैंकिंग देखी जाए इसकी तो 30 नंबर पे जो है यह बना हुआ है क्वाइन मार्केट कैप पे और इसकी अगर जहें हम बेसिक डिटेल से आपको बताना इस्टार्ट करें तो करंट प्राइस इसकी जो चल रही है प्वाइन के बाद 4x052 की स्रीज चल रही है जो की कर बात कर ली जाए तो 75 ट्रिलियन टोकन इसके सर्कूलेशन में है अल टाइम हाई अगर जो देखी जाए तो पॉइंट के बाद 4x059 की स्रीज है इंडियन रुपीज में 2x049 यानि की लगवग लगवग 2x05 की स्रीज जो है इसकी ऑल टाइम हाई है तो गैस यह हो गए इ ट्रिलियन टोकन ये बर्न करने वाले हैं 25 दिसंबर यानि कृश्म Yaz के दिन एक ट्रिलियन टोकन बवग में जो है वो बर्न होगा और उसी के रिगाडी यहां पे बवग में इतनी बड़ी रेली लगातार जो है देखने को मिल रही है तो यहां पे दिसंबर का हमें वेट कर है लग भग यहां पर देखा जाया तो फॉर तिरी यानिकी और फाइब से एक गुना यहां से किसी हैं और यहां से चांसें हैं यहां से चांसें क्योंकि थि.ट बिलियन है लग बोल्य बिलियन डॉलर मार्केट केप में यह 0.2 x 043 पे चल रहा है तो 8 बिलियन डॉलर इसकी मार्केट केप होती है तो आपको इसी 2024 के लाश्लाट यानि कि दिसंबर के इर्दगीरद आपको जो है यह एक पैसे का लेबल दिखा देगा क्योंकि इतनी बड़ी अपडेट का यही रह पर एक रुपय जाने के लिए लगभग लगभग 800.000.000.000 का मार्केट केप चाहिए 800.000.000.000.000 का मार्केट केप जो की इतेरियम का भी जो इतेरियम अभी अभी अबर जबेखा जाए तो 5500-600.000.000 बिलियन डॉलर तो मुझे नई लग रहा है कि यह आपको 800.000.000.000.000.000 जाने के लिए इसको लगभग लगभग 40 से 50 बिलियन डॉलर का मार्केट के चाहिए जो कि इस वाले बुलरें में ये एचीव करके आपको दिखला सकता है तो आप यदि 2022-23 के बियर मार्केट में खरीदे हुए हैं इस टोकन को तो यकीनन रखिए और अभी आप कईया गुना प्रॉफिट में भी होंगे इसका भी अंदाजा है मुझे क्योंकि मैं इसको बहुत पहले से जो है अफजर्व कर रहा हूँ और बहुत पहले से इसकी वीडियो आपको दे रहा हूँ बहुत सारे लोग इसमें इन्वेस्ट भी किये हुए हैं तो यकीनन अभी आप बहुत प्राइस से भी आपको नीचे की प्राइस देखने को मिल सकता है तो वहाँ पे अच्छे इंट्री होगी आपकी तो गैस आगे आप कौन से कोईन पर प्राइस प्रिडिक्शन चाहते हैं उसके रिगाडिंग मुझे कमेंट कीजिए वो वीडियो देने की कोशिसम जरूर करेंगे और बिटकोईन का मज़ा लीजिए एक लाख डॉलर के बहुत नजदीक पहुँच गया है मिलते हैं नेक् लिकास को इजाज़त दीजिए नमस्कार थैंक यू